हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम स्लीव के लिए एक पैटर्न बनाएँगे, जिसके लिए हमने बकरम पाँच इंच लंबी ली है और ढाई इंच चौड़ी। तो देखिए, हाफ़ इंच हमें ऊपर निशान लगाना है इसमें मार्जिन के लिए और हाफ़ इंच नीचे की तरफ़। और देखिए, यहाँ पर हमारा पौने चार इंच पर जो है वो एक डिज़ाइन बनाकर हमें रेडी करना है। तो इसके लिए हम इसे ऐसे सवा इंच चौड़ाई में ऐसे निशान लगा देंगे यहाँ से। सवा इंच चौड़ा और यहाँ पे हम ऐसे बिल्कुल ट्रायंगल शेप में इस निशान को मिला देंगे। देखिए इस प्रकार से हमने निशान को मिला दिया है। अब हम यहाँ पर हल्की सी गोलाई देंगे। जितना आप गोलाई देना चाहते हैं दीजिए, थोड़ा अगर ब्रॉड करना चाहते हैं तो वो भी आप अपने पसंद के अनुसार कर सकते हैं। मैंने इसे बिल्कुल पतला ही डिज़ाइन बनाना है। तो इस तरीके से मैंने इसमें पैटर्न तो दे दिया है। अब हम बाहर की तरफ़ से पौने एक इंच इस प्रकार से निशान लगा लेंगे पूरे राउंड में। देखिए इस तरीके से निशान लगाते हुए हमें इसे कट कर लेना है। जितना हमने निशान लगाया है उतना ही हम इसे कट करेंगे बिल्कुल गोलाई से, ताकि जो हमारी sleeve design का पैटर्न है वो बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो। तो बिल्कुल निशान के ऊपर ही हमें इसे कट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने कट कर लिया है। ये जो डिज़ाइन है कुछ इस प्रकार से बनेगा। देखिए, ये हमने अंदर से कट कर लिया है। अब ये जो हमने मार्जिन का निशान लगाया था हमें उसे उतना भी कट कर लेना है। तो देखिए, हमने मार्जिन वाले निशान पर भी इस तरीके से इस पैटर्न को कट कर लिया है। कट करने के बाद हमें इसे इस प्रकार से किसी भी कपड़े पर चिपका लेना है, उल्टा सीधा चेक करने के बाद। देखिए, गरम प्रेस से हम इसे चिपका लेंगे इस अस्तर के कपड़े पर। और चिपकाने के बाद यहाँ पर हमें एक रफ सिलाई ऊपर की तरफ़ से इसके राउंड में चारों तरफ़ से लगा देना है, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए। देखिए, अब ये हमने सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पर हमें कपड़े को हाफ़ इंच छोड़ते हुए कट कर लेना है। पूरे राउंड में हमें कपड़े को सिर्फ हाफ़ इंच ही छोड़ना है। आप चाहें तो थोड़ा कम भी और कम भी छोड़ सकते हैं, जितना आप फोल्ड करने में कंफर्टेबल रहें। देखिए, अब हम इसे इस तरीके से चारों तरफ से सिलाई लगाकर फोल्ड कर लेंगे, जिससे कि ये जो कपड़े के धागे वगैरह हैं वो ना निकले और अच्छे से कपड़े यहाँ पर फोल्ड हो जाए।
तो देखिए यहाँ पर हमने इस पैटर्न को सिलाई लगाकर फोल्ड कर लिया है चारों तरफ से। अब हम अपनी स्लीव लेंगे। देखिए स्लीव का ये सेंटर पार्ट है जहाँ पर हम चौक से एक निशान लगाएंगे। इस तरीके से डेढ़ इंच ऊपर की तरफ हम निशान लगाएंगे। इसे हम डेढ़ इंच नीचे की तरफ से पैटर्न हमें बनाना है तो हमने एक निशान लगा लिया है जिससे कि हमें पता रहे। अब इस पैटर्न को हमें इस तरीके से फोल्ड करते हुए एक क्रीज बना लेना है और क्रीज बनाने के बाद देखिए यहाँ पर हमें ऊपर की तरफ थोड़ा सा चौक का निशान बनाना है और नीचे की तरफ भी इस तरीके से, जिससे कि हमें सेंटर दिखे। और स्लीव का सेंटर भी हमने हल्का सा चौक का निशान लगाते हुए बना लिया है। तो देखिए इस निशान से हमें ऐसे नीचे से नीचे सेंटर और ऊपर से ऊपर सेंटर को मिलाते हुए यहाँ पर रखना है पैटर्न और एक रफ स्टिच लगा लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर रफ स्टिच एक लगा ली है, आप देख पा रहे होंगे वीडियो में। अब हमें बिल्कुल बुकरम से चिपकाते हुए सिलाई को पूरे राउंड में लगा लेना है, जैसा हमारा पैटर्न है। बिल्कुल पैटर्न के हिसाब से हम यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। और देखिए यहाँ पर हल्का सा हम लॉक करते हुए सिलाई को बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और कपड़े को बाहर निकाल लिया है। उसके बाद हमें ऐसे पकड़ते हुए यहाँ पर सेंटर में एक कट लगाना है और एक कट लगाने के बाद यहाँ से हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। लेकिन फैब्रिक हमें यहाँ पर आधे इंच से कम यानी दो पैर का कपड़ा यहाँ पर छोड़कर कट करना है एक्स्ट्रा फैब्रिक को, ताकि जब हम इसे पलटें और कट लगाएं तो ये हमारा खुल ना जाए, इसलिए यहाँ पर हम दो पैर का कपड़ा छोड़ते हुए कट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने दो पैर का कपड़ा छोड़ते हुए फैब्रिक कट कर लिया है। अब हम यहाँ पर देखिए नोक पर निशान अच्छे से कट लगाते हुए और पूरे ही राउंड में हमें छोटे-छोटे कट्स इस तरीके से लगा देना है, जैसे हम वीडियो में लगा रहे हैं। कट लगाने से क्या होता है कि हमारा जो भी पैटर्न होता है जिस भी शेप में वो आसानी से पलट जाता है। तो देखिए मैंने पूरे में छोटे-छोटे कट्स लगा दिए हैं और ध्यान रखना है हमें नोक पर थोड़ा अच्छे से कट लगाना है जिससे कि हमारी नोक ख़राब ना हो। और उसके बाद हम इसे इस तरीके से पलट देंगे। देखिए यहाँ पर ऐसे हमें पूरी तरह से इसे पीछे की तरफ पलट देना है और पलटने के बाद मैंने इसमें अच्छे से प्रेस लगा दिया है। देखिए अब ये जो इसका मार्जिन है यहाँ पर हम तुरपाई करते हैं। तो मैं आपको एक यहाँ पर और ट्रिक बताऊंगी, बिना तुरपाई के इसे फिनिशिंग करना किस प्रकार से आसान होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने फैब्रिक टेप लिया है, फैब्रिक टेप, तो हम इसे फैब्रिक टेप से पूरा कवर कर देंगे। यहाँ पर हमें तुरपाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हमारा टाइम भी बच जाएगा। देखिए टेप को हम इस प्रकार से रखेंगे, इस मार्जिन को उठाते हुए इसके नीचे इस तरीके से टेप को सेट करते हुए यहाँ पर हम इसके ऊपर गरम प्रेस को रखेंगे। दो मिनट के लिए इस पर प्रेस रखकर छोड़ देंगे तो ये बहुत ही आसानी से यहाँ पर चिपक जाएगा। और फैब्रिक टेप एक ऐसा टेप होता है कि जिससे ये चिपक जाता है एक बार तो ये धुलने के बाद भी कभी नहीं निकलता है। तो देखिए यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं और ये फैब्रिक हमारा अच्छे से चिपक गया है। यहाँ पर हमें तुरपाई करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी है, बहुत ही आसानी से देखिए फिनिशिंग हो गया है और हमारा पैटर्न बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बनकर रेडी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।